तो सॉल्व करते हैं फिर कुश्चन नबर 17 इसमें जो की प्रूफ करना था M-N is equal to 1 तो सबसे पहले तो इसमें जो भी क्या कहते हैं प्राइम फेक्टर के फॉर्म में नहीं है तो पहले उनको प्राइम फेक्टर में तोड़ लेते हैं जैसे 9 हो गया 27 हो गया इनको प्राइम फेक्टर की फॉर्म में तोड़ लेते हैं जित्ता हो सके उत्ता सिंप्लिफाइब कर लेते हैं तो एक एक स्टेप वाइस स्टेप में कर रहा है तो 9 लिखा तो इसको क्या लिख सकते हैं 3² के whole of के power n multiply 3² लिखा रहा है ठीपट्लाई 3 की power minus n upon 2 है पावर की उपावर यानी पावर पावर का multiply मैं direct solve तो कर सकता हो लेकिन नहीं कर रहा हूँ मैं यहां पर लिखके दिखा रहा हूँ यह हो जाएगा minus n upon 2 multiply minus 2 फिर minus 27 को क्या लिख सकते हैं 3 की power 3 और whole के power n upon यह लिखा हुआ 3 की power 3 एम ऐसी लिखा रहने दो multiply 2 की power 3 ऐसी लिखा रहने दो इससे ज़्यादा यह हो भी नहीं सकता और equal में 1 upon 27 है तो इसको 1 upon 27 ही लिखा रहने दो power के form इसको लिखा तो जा सकता है लेकिन यहां का भी मुझको कोई use तो है नहीं कि power के form में मैं कुछ कर दू तो उसका कुछ use हो जाए तो जब उसका कोई use नहीं तो इस वज़े से मैं उसका कुछ change भी नहीं कर रहा अब यहां पर यह base same है बीच में multiply है तो इसकी सब की power add हो जाएगी पहले में यहां पर काटे दे रहा है यह 2 से यह 2 काट दिया minus minus का plus में ले लूँगा बाद में यह minus में है तो इसकी power अलग से लिखी रहेगी यह जैसे वैसी लिखा रहेगा तो यहां पर यह तीनों base same है तो इनकी power plus हो जाएगी यह power के उपर power था तो power power का multiply हो गया यह 2n बन गया plus 2 बन गया यह क्या बन जाएगा plus n जो minus minus का था तो minus minus plus बन गया तो सिफ n बन गया फिर minus 3 की power 3n इतना हो जाएगा फिर upon इसमें तो कुछ change हो नहीं सकता यह ऐसे लिखा रहेगा 3 की power 3 multiplied 2 cube equal 1 upon 27 हो जाएगा अब इसके बाद उपर power को plus ही कर लेंगे तो क्या बन जाएगी है 3 की power 3n plus 2 minus 3 की power 3n upon 3 की power 3m multiplied 2 cube equal 1 upon 27 यह हो जाएगा अब तो देखो इसमें कोई base same तो है लेकिन बीच में minus लगया तो इनके बीच में कोई भी operation हो नहीं सकता plus minus multiply divide power में भी और इसके base में भी कुछ नहीं हो सकता और यहाँ पर divide तो है base तो same है power minus तो हो सकती है लेकिन यहाँ पर जब कोई दो term minus हो रहे होंगे तो नीचे वाली power के उपर लाके minus भी नहीं कर सकते तो इसके लिए पहले इसको थोड़ा सा और simplify करना होगा अब यहाँ पर हम इसको करेंगे कि अगर मैं इसको लिखना चाहूं फिर वही चीज़ आ जाती है अगर मैं इसको चाहूं तो क्या मैं इसको 3 की power 3N multiply 3 की power 2 नहीं लिख सकता क्योंकि यह दोनों power प्लस हो रही है तो कब हुई होगी जब बेस सेम रहोगा बीच में multiply और power इस तरह सरी होगी तभी तो प्लस होगा तो बिल्कुल एक step पिछला वाला किया और minus 3 की power 3N है तो 3 की power 3N लिखा रहने दो फिर अपान यह क्या बन जाएगा 3 की power 3M multiply 2 की power 3 is equal to 1 upon 27 लिखा रहेगा फिर इन दोनों में अब देखो यह एक टर्म यह दो टर्म तो इन दोनों में देखो कुछ 3N bracket में क्या बचेगा 3 square minus इसकी जगे क्या बचेगा 1 जब कुछ नहीं बचता तो यानि की 1 बचेगा और यह तो अगर इसमें भी नहीं आया तो इसका एक और तरीका 1 लिखने का अगर मैं यहां पर 3N को चाहूं तो 3N plus 0 भी लिख सकता हूं फिर 3N plus 0 लिखा रहेगा तो फिर मैं इस फॉर्म में तोड़ूंगा तो यहां 3 की पावर 3N multiply 3 की पावर 0 और 3 की पावर 0 फिर यहां बचेगा और 3 की पावर 0 यानि कि किसी की भी पावर 0 उसकी value 1 तो यह हो जाएगा फिर अपाउन 3 की पावर 3N multiply 2 cube is equal to 1 upon 27 अब देखो नीचे दोनों अलग separately multiply के form में थे तो जब multiply के form में है तो इसका मतलब कि इन दोनों की power अब minus हो सकती है क्योंकि बीच में डिवाइड लग गया है और यहां तो अच्छा अभी उसको ना करो यहां पर 3 की पावर 2 यानि कि यह बन जाएगा 9 9 minus 1 8 तो यह उपर क्या लिखा ज 27 यह multiply में 8 multiply में 8 उपा नीचे कर जाएगा अब देख लो अब तो separately इनके base के बीच में डिवाइड है न तो जब दोनों के बीच में डिवाइड है यानि कि power minus होगी तो क्या बन जाएगा 3 की power 3N minus 3M उपर वाली पहले नीचे वाली बार में और equal में अब इसको power के form में चें में हैं उपर ले आओ तो power reciprocal हो जाएगी तो यह हो जाएगा 3 की power minus 3 अब यह बिल्कुल पहले वाली की तरह बन गया कि दोनों तरफ base same है बीच में equal लगा है on comparing both side power are equal तो जब यहाँ पर यही statement लिख देने अपने मन से on comparing both side तो क्या हो जाएगा यहाँ पर power equal यानि 3N minus 3M is equal to minus 3 अब देखो यहाँ पर दोनों में से क्या common है 3 तो 3 common है तो यहाँ पर common ले लिया n minus m is equal to minus 3 3 multiply में उधर जाएगा तो क्या हो जाएगा n minus m is equal to minus 1 हमको proof क्या करना है m minus n तो m minus n यहाँ पर m minus का है तो हमको इसको बनाना plus का है तो इसको transpose करके उधर ले जाओ तो जब उधर ले जाएगे तो क्या बन जाएगा यह प्लस में एन माइनस में और जब उधर जाएगा तो यहाँ पर minus 1 लिखा रहेगा तो minus 1 उधर के बज़े में इधर लियाओ तो equal plus 1 तो यही प्रूफ करना है na m minus n is equal to 1 यह हो गया proof hence proved